Hello everyone, good evening. कैसे हैं आप सब? मैं मनीष, आप सब देख रहे हैं WINSOME CLASSES. So LT grade की तैयारी के सीरीज में बेसिकली एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रोज एंड फिक्शन का टॉपिक है a mayor of the mayor of Casterbridge, ठीक है, बाय thomas hardy. तो आज का जो सेशन है, जो ये वीडियो आप देख रहे हो, इसमें हम इन्हीं the mayor of Casterbridge के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। जैसा कि मैंने यहाँ आपके स्क्रीन पे लिखा होगा, आपने थंबनेल में देखा होगा कि हम इसमें क्या डिस्कस करेंगे। INTRODUCTION देंगे इस चैप्टर का, मतलब कि ये बुक क्या था, आ, उसके बाद उन्होंने उसमें किन चीज़ों को समराइज किया, मतलब कैसे उसको बुक को आया, कहाँ उसका स्थान वगैरह चीज़ें, ठीक है। उसके बाद INTRODUCTION, सॉरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स, ठीक है, कि इन प्ले में कौन कौन से कैरेक्टर्स जो थे इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले करते हैं, ठीक है। उसके बाद समरी होगा, थीम होंगे। ये पार्ट वन है बेसिकली इस वीडियो का, part two, part second, part third, ऐसे करके तीन से चार पार्ट्स आएंगे, उसमें पूरा the mayor of Casterbridge आपका कंप्लीट हो जाएगा इजीली। ओके, सो एक बार आप सब्सक्राइब करिएगा नए हो तो, शेयर जरूर करिएगा दोस्तों के साथ, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल WINSOME CLASSES के नाम से ही है, आप उसको ज्वाइन करके इजीली सारे पीडीएफ वगैरह आप अवेल करवा सकते हैं। चलिए, सो देखा जाए the mayor of Casterbridge के बारे में तो हिस्टोरिकल बातें की जाएगा the mayor of Casterbridge के बारे में, तो thomas hardy इस पूरे के पूरे जो बुक का कंप्लीट नेम क्या है वो है the mayor of Casterbridge, the life and death of a man of character. अब यहाँ पर चलो अच्छा, एक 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 फैक्ट पॉइंट वाइज बातें करते हैं। तो the mayor of Casterbridge, the life and death of a man of character, ये जो पूरा का पूरा कंप्लीट टाइटल है, एक क्वेश्चन तो आपका भाई यहाँ से भी पूछा जा सकता है कि आ, इसका कंप्लीट टाइटल क्या है। आमतौर पर हम सब याद ही रखे हैं the mayor of Casterbridge, but इसका पूरा नाम अगर देखा जाए तो वो है the life and death of man of character. Is an 1886 novel by the English author Thomas Hardy. अभी thomas hardy की बायोग्राफी वगैरह भी आगे डिस्कस करेंगे दूसरे लेक्चर में। Now he is saying that कि ये जो वर्क है 1886 का नॉवल था और इसमें आता है कि इसकी ऑथर कितने लिखा गया है thomas hardy के द्वारा। अब एज ये thomas hardy जो है फेमस है, जैसे इंडिया में आर के नारायण है, वैसे ही वहाँ पे फेमस है thomas hardy, ठीक है। वो किसके लिए फेमस होते हैं दोस्तों? अपने वेसेक्स नॉवेल्स के लिए, ठीक है। इनका क्या था? वेसेक्स नॉवल के लिए इनका है। वेसेक्स क्या है दोस्तों? इनका एक फिक्शनल सिटी है, ठीक है। So one of Hardy's Wessex novels, it is set in a fictional rural England with Casterbridge standing in for Dorchester in Dorset, where the author spent his youth. तो जहाँ पे ऑथर अपना यूथ बिताते हैं उसी को फिक्शनलाइज करते हैं और उसी पे वेसेक्स नोवेल मतलब कैस्टरब्रिज का जो पूरा स्टोरी है वहाँ पर लिख देते हैं, ठीक है। It was first publish as a weekly serialization from January 1886। जब तक आपने देखा होगा thomas hardy हो गए, डिकन्स हो गए, इन सब के जो नॉवेल्स थे वो सीरियल फॉर्म में पब्लिश होना स्टार्ट हो गए थे। सो 1886 में जो था इसका जैन 1886 में फर्स्ट टाइम जो था ये आपका नॉवल हमें पब्लिशिंग में देखने को मिलता है, ठीक है। The novel is considered to be one of Hardy's masterpieces. जो thomas hardy के जितने वर्क्स थे उसमें जो उनका मास्टरपीस आप कंसिडर कर सकते हो, मतलब ढेर सारे वर्क में ये उनका एक, या यूँ कह सकते हो कि आप बहुत अच्छा उनका वर्क था, तो you can consider it as a masterpiece. Although it has been criticized for incorporating too, too many incidents, a consequence of the author trying to include something in every weekly published installment. ठीक है, ये सारी चीज़ें हम नहीं यहाँ बात करेंगे, क्यों? क्योंकि उसके लिए हमें पूरा का पूरा बुक जो है वहाँ पर देखना पड़ सकता है, ठीक है। चलो, तो ये चीज़ें आपको क्लियर चुकी हुई। चलो अच्छा, अब इनकी जल्दी से बात कर देते हैं यहाँ पर हम सब आ, इसके इम्पोर्टेंट character लिस्ट के ऊपर। देखो नोवेल है, कैरेक्टर इसके दो ही तीन इंपॉर्टेंट होते हैं, बट आपको सारे कैरेक्टर्स के नेम याद होने चाहिए एट लिस्ट की आपको, हाँ ये वर्क किसके लिखा, ये वर्क, ये कैरेक्टर किस नोवेल में आता है, क्योंकि LT GRADE में ऐसे क्वेश्चंस बन चुके हैं कि आपसे पूछ रहे कि कौन सा किसमें आ जाता है, ठीक है। सो नोवेल के प्रोटागोनिस्ट के रूप में बात की जाए तो उसमें नाम हमें देखने को मिल जाता है माइकल हेनचार्ड का। माइकल हेनचार्ड, ये क्या है, हु इज माइकल हेनचार्ड, तो ये है नोवेल का प्रोटागोनिस्ट, ठीक है। As the novel's protagonist Henchard is the man of character, जो सब टाइटल है नोवेल का, ठीक है, the mayor of Casterbridge, man of सब, मैन ऑफ कैरेक्टर, तो इसका जो सब टाइटल है वो कौन है, यही है माइकल हेनचार्ड के बारे में यहाँ पे बात होती है। To whom the subtitle The Mayor of Casterbridge alludes. When the novel opens, novel, novel की शुरुआत में ही हमें क्या दिखाया जाता है, हेनचार्ड से ही कहानी शुरू होती है। Henchard is a, uh, disconsolate 21 year old hair dresser. कितने साल का, जब इन, uh, हेनचार्ड का एज कितना है, 21 ईयर्स एज है उसका। 21 ईयर्स उसका एज कब है, in the starting of the novel, जब नोवेल की शुरुआत होती है तब उसका एज 21 होता है, ठीक है। बाकी कहानी बहुत अच्छी कहानी है, इसको देखिए मजा आएगा हमें पढ़ने में। ओल्ड हे ट्रसल रहता है, ठीक है, हे ट्रस, ट्रस करने के इसका वर्क होता है। Who is in drunk, in a drunken rage sells his wife and a daughter at a county fair. So basically आपने अगर इसका समराइज सुना भी होगा तो मैं बता दूँ, माइकल हेनचार्ड जो रहता है एक यंग मैन है, 21 इयर्स ओल्ड है, तो वो नशे में, ड्रंकन रेज में अपनी वाइफ और अपनी बेटी को एक मेले में बेच देता है, एक नाविक को, ठीक है, एक सेलर को भेज बेच देता है। एटीन ईयर्स लेटर, उसके बाद कहानी में इसको बेचने के बाद कहानी में अठारह साल के बाद दिखाया जाता है। डेट मीन्स इसमें अठारह आप जोड़ दोगे तो करीब थर्टी नाइन ईयर्स में फिर कहानी हमें ले चलता है हेंचार्ड के पास ही। Henchard has risen to become the mayor and the most accomplished corn merchant in the town of Casterbridge. कैसे एक हेयर ड्रेसर, ठीक है, हेयर ड्रेसर कैसे अपनी वाइफ को बेचता है, अपनी बेटी को सेल कर देता है, वो भी कैसे सिर्फ दारू के नशे में। उसके बाद ये वहाँ पर वो भी करता है, एक, एक रेजोल्यूशन भी देता है कि आज के बाद ये कभी शराब को टच भी नहीं करेगा। आफ्टर एटीन ईयर्स हमें दिखाया जाता है कि हेंचार्ड जो है मेयर बन चुका है कैस्टरब्रिज का, और वो एक बहुत ही एकम्प्लिश्ड, हर चीज़ को वो जीत चुका है, मतलब ऐसा कोई चीज़ नहीं है जो कि हेंचार्ड पोजेस ना करता हो। वो कहाँ का, कैस्टरब्रिज का एक फेमस कॉर्न मर्चेंट हो गया। So Michael Henchard is the protagonist and the subtitle man of character is Michael Henchard, is because of Michael Henchard. अगला अगर कैरेक्टर के बारे में देखते हैं तो इसमें नाम आता है एलिजाबेथ जेन न्यूसन। ठीक है, ध्यान दीजिएगा जो मेन कैरेक्टर है मैंने पहले रखे हैं, उसके जो माइनर कैरेक्टर है उसके बाद रखे हैं। सो एलिजाबेथ जेन न्यूसन कौन है? The daughter of Suzanne and Newson. Elizabeth Jane bears the same name as the child born to Suzanne and Henchard. So Suzanne Henchard की वाइफ रहती है और इन दोनों से जो एक बेटी होती है उसका नाम भी एलिजाबेथ ही रहता है। ठीक है, बट सुजैन जब हेंचार्ड जो अपनी बेटी को, दैट मीन्स सुजैन एलिजाबेथ और अपनी वाइफ सुजैन को जब सेल कर देता है उस नाविक को, उस सेलर को, तो उसकी बेटी की डेथ हो जाती है। ठीक है, तो एलिजाबेथ जेन न्यूसन और हेंचार्ड की रियल बेटी दोनों अलग अलग हैं। Over the course of the novel, the independent and self-possessed Elizabeth Jane transforms herself from an unrefined country girl into a cultured young lady. Though she experiences much hardship over the course of the novel, she maintains an, an even temperament throughout. So इतना हमें याद रखना हो कि एलिजाबेथ जेन न्यूसन, इसलिए यहाँ पे देखो लास्ट में इसके नाम के लास्ट में क्या न्यूसन दे दिया गया है, अदरवाइज अगर न्यूसन ना रहे तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये किसके बारे में बात हो रही है। ठीक है, आगे बात करते हैं जो थर्ड कैरेक्टर इसमें हमें देखने को मिल सकता है, उसका नाम है डोनाल्ड फारफ्रे। फारफ्रे a Scotsman who arrives in Casterbridge at the same time as Susan Henchard and Elizabeth Jane. ठीक है, जिस समय सुजैन हेंचार्ड और एलिजाबेथ जेन पहुंचते हैं कहाँ पर, कैस्टरब्रिज में, उसी टाइम इसका भी आगमन होता है। Farfrae's business efficiency, good humour and polish make him extremely popular among the town citizens. Basically जो डोनाल्ड फारफ्रे है, जब भी देखो कहानी क्या है कि कैस्टरब्रिज में धीरे धीरे करके सभी लोग इकट्ठा हो रहे, ठीक है, न्यूसन हो गए, सुजान हो गए, एलिजाबेथ हो गए, सब धीरे धीरे वहाँ इकट्ठा। तो डोनाल्ड भी उसी क्रम में आते हैं सबके साथ ही। तो डोनाल्ड फारफ्रे का बिजनेस एफिशिएंसी है, that means he was a good businessman, उसके पास एक ह्यूमर थी, गुड ह्यूमर था, पॉलिश करने की उसके पास एक एबिलिटी थी, make him extremely popular among the town citizens. जो पूरे सिटी में कैस्टरब्रिज के जितने भी लोग थे उसके बीच में इसकी ये क्वालिटीज जो है उसको फेमस बना देती है, ठीक है। This same qualities however eventually make him Henchard's rival. अब Henchard, Michael Henchard was also a merchant, the mayor of the city Casterbridge. Now उसका एक अपोनेंट आ चुका है सिटी में, एक अच्छा बिजनेस बना चुका है, डेट मीन्स दोनों के बीच में दुश्मनी होगी और लाइब्रेरी होगी। Despite this tension in their friendship, Farfrae remains fair-minded, patient and, uh, patience and even kind in his dealings with the ruined Henchard. अभी कहानी के कोर्स में सिर्फ अभी नाम आप सब जानते रहो, कहानी डिस्कस करेंगे समरी तो आसानी होगी वहाँ पे। अगला कैरेक्टर जो हमारे सामने कौन है वो है Lucetta Templeman, a woman whom Henchard meets, courts and proposes to marry. ठीक है, क्या नाम है उसका दोस्तों? लुसेटा। हेंचार्ड की वाइफ का नाम क्या था? हेंचार्ड की वाइफ का नाम था सुजैन। सुजैन को उसने क्या कर दिया? बेच दिया। उसके बाद हेंचार्ड किससे शादी करने को प्रपोज करता है कि मुझे तुमसे शादी करनी, उसका नाम है Lucetta. Lucetta bucks convention, choosing to love whom she pleases when she pleases. Like Henchard, she is guided by her emotions and her reactions are thus not always rational. तो हेंचार्ड का कैरेक्टर हो जाए, लुसेटा का कैरेक्टर हो जाए, वो सब आ, ऐसे कह सकते हो आप किसी एक रूल्स या किसी बाउंडेशन से बंधे हुए नहीं थे, ठीक है। उनका जब जैसा मन करता है ना, आ, मनमाना कैरेक्टर के रूप में आप इनको समझ सकते हो कि लुसेटा हो गया, लुसेटा हो गया, हेंचार्ड हो गया, दोनों कैरेक्टर कैसे अपने मन के हिसाब से वर्क करते हैं, ठीक है। तो उनका बहुत ही रेशनल तरीके से नहीं दिखाया गया उनका कैरेक्टर को, आगे पीछे उनका स्वभाव होते रहता, कहीं बहुत ज़्यादा गुस्सा तो कहीं ज़्यादा बहुत ज़्यादा प्यार, दैट काइंड ऑफ कैरेक्टर उनका आता है। अगला कैरेक्टर है Susan Henchard, a meek unassuming woman married to Michael Henchard when the novel opens. तो नोवेल की शुरुआत में सुजन की किसकी वाइफ रहती है? हेंचार्ड की। Overly concerned with propriety, Susan attempts to keep secrets about Henchard's and Elizabeth Jane's identities in order to give the appearance of perfect family harmony. अब इसका मतलब क्या है, समरी में हम इसको डिस्कस करेंगे तब हमें अच्छे से क्लियर हो पाएगा, ठीक है। सुजन का कैरेक्टर क्लियर हो चुका आपको। न्यूसन कौन है भाई? मैंने बताया ना, Elizabeth Jane Newson, Susan Newson, Susan Henchard, कुछ नहीं हो, फैमिली नेम चेंज होता है। न्यूसन कौन है? सेलर है। The Newson who buys Susan and Elizabeth Jane from Henchard. Henchard जो है ड्रंक ड्रंकन रेज में जिस सेलर को बेच देता है किसको, सुजैन और एलिजाबेथ जेन को, वो कौन होता है, न्यूसन। Newson is absent for most of the novel, मतलब वहाँ पे आता है उसके बाद मोस्ट ऑफ द नोवेल में वो एब्सेंट रहता है। His eventual reappearance contributes to the feeling that Henchard is besieged by fate. तो मतलब जब भी न्यूसन आता है, जब भी नोवेल में न्यूसन की एंट्री हुई, एक फर्स्ट टाइम हुई या सेकंड टाइम जब भी इसकी एंट्री होती है, तो ये लगता है कि जो फेट है, किस्मत है जो, वो कहीं ना कहीं इसके अपोज में काम करती है हेंचार्ड के। अगले कुछ कैरेक्टर्स है जो माइनर कैरेक्टर्स है उनको देख लेते हैं। आगे आते हैं Joshua Job, a man Henchard intends to hire as his assistant before meeting Farfrae. मैंने बताया सुजैन हो गई, एलिजाबेथ जेन हो गई, वो सब फार, डोनाल्ड फारफ्रे के साथ ही एंटर करते हैं उस कैस्टरब्रिज में। तो फारफ्रे से आने से पहले ओसुआ जॉब नाम का एक कैरेक्टर है जिसको हैंचार्ड क्या करना चाहता था, उसको अपने असिस्टेंट के रूप में हायर करने वाला था, ठीक है। नेक्स्ट कैरेक्टर है दोस्तों है Abel Whittle, one of the workers in Henchard's hay yard. Whittle is also the source of the first disagreement between Henchard and Farfrae. As Farfrae thinks that Henchard is too rough with Whittle when he is constant, uh, constantly late for work. तो इसमें एक छोटा सा चैप्टर में बताया जाता है कि जब एबल विटल थोड़ी काम पे लेट आता है, रोज बेसिकली वो लेट आते रहता है, तो उसके ऊपर हेंचार्ड गुस्सा हो जाता है बहुत ज़्यादा और फारफ्रे कहता है कि तुम बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहे हो। तो कहीं ना कहीं जो पहला डिसएग्रीमेंट शुरू होता है वो इसी के रूप में स्टार्ट होता है, ठीक है। अगला कैरेक्टर है दोस्तों बेंजामिन ग्रोवर, ये हेंचार्ड का क्रेडिटर है, सिंपल सी बात, ठीक है। सो ये आपने यहाँ पे कैरेक्टर लिस्ट देख ली है। तो बात की जाए the mayor of Casterbridge के बारे में, एक बार मैं आपको फिर इसके बता देता हूँ चीज़ों को। तो ये जो उसके कैरेक्टर हो गए, 1886 में नॉवल आना स्टार्ट होता है, और thomas hardy का वर्क है, और ये बेसिकली कहाँ पर है, आ, उस प्लेस पे लिखा गया है कि उनके वेसेक्स नॉवेल्स में से एक है। ओके, चलिए, तो ये कैरेक्टर्स हमने डिस्कस कर लिया, आप कैरेक्टर्स को ध्यान से देखिए और उसके बाद फिर हम नेक्स्ट स्ट्रक्चर में मिलते हैं जहाँ पे इसके समरी हो गए, थीम हो गए पेपर इसका, जब मल्टीपल क्वेश्चंस कहाँ से पुटअप हो सकते हैं the mayor of Casterbridge से, उन सबको डिस्कस करेंगे। WINSOME CLASSES Telegram channel join जरूर करिएगा पीडीएफ के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।